जो व्यक्ति passport के लिए अप्लाई कर रहा है, फ्रेश करे या री इशू करवाए, तत्काल passport बनवाए, पीसीसी बनवाए या background verification for GEP के लिए बनवाए या आइडेंटिटी सर्टिफिकेट बनवाए, तो इन सारों के लिए कितनी कितनी फीस गवर्नमेंट चार्ज करती है, आप ये घर बैठे पता लगा सकते हैं। मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कितनी कितनी फीस इन सब के लिए लगती है, ताकि आप जब passport के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हो या ऑफलाइन अप्लाई कर रहे हो तो आप जो है किसी भी स्कैम से बच सकते हैं। दोस्तों मेरा नाम है साहिल। आगे बढ़ने से पहले अगर आपको फ्रॉड से रिलेटेड वीडियोस देखनी है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। वहां पर ऑल टाइप्स ऑफ फ्रॉड्स के नाम से प्लेलिस्ट मैंने बनाई है। और इतना ही नहीं, केवाईसी डॉक्यूमेंट में कोई भी दिक्कत आ रही है तो प्लीज कमेंट में उसके बारे में आप बताएं।
दोस्तों आपको सबसे पहले जो है यहाँ अबाउट अस पर जाना है, प्रोफाइल पर क्लिक करना है। अब दोस्तों आपके सामने यहाँ पर जो है लेफ्ट साइड में फ़ी कैलकुलेटर इस पर लिखा आएगा, यहाँ पर क्लिक करना है। अब दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है कि आपको passport बनवाना है, पीसीसी बनवाना है, या आपको आइडेंटिटी सर्टिफिकेट बनवाना है, या surrender certificate बनवाना है, या background verification for GEP के लिए बनवाना है। तो मान लीजिए मुझे passport बनवाना है तो मैं passport क्लिक करता हूँ। टाइप ऑफ सर्विस मैंने इस पर क्लिक किया। फ्रेश बनवाना है या री इशू करवाना है, मुझे फ्रेश बनवाना है। अब उसके बाद मुझे जो है, जो मेरी एज है वो लेस देन फिफ्टीन ईयर्स है या अठारह साल से ऊपर है या पंद्रह से अठारह के बीच में है, तो मेरी अठारह साल से ऊपर है तो मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। नंबर ऑफ पेजेस यानी कि जो आप passport बनवा रहे हैं उसके पेजेस कितने हो, तीस, छत्तीस हो या साठ हो, तो मैंने छत्तीस सिलेक्ट कर लिया है। फिर रिक्वायर्ड स्कीम, यहाँ पर आपको normal passport बनवाना है या तत्काल अभी के लिए, मतलब आपको जल्दी चाहिए तो आप जल्दी ये बनवाना चाहते हैं जल्दी, नहीं तो नॉर्मल मैंने अभी किया है। और कैलकुलेट द फीस पर क्लिक करें। दो देखिए दोस्तों आपके सामने जो है पंद्रह सौ रुपये इसकी फ़ीस बता दी गई है। ऐसे ही आप जो है मान लीजिए आपको पीसीसी बनवाना है तो आप पीसीसी की फ़ीस यहाँ से ऐसे कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि कितनी फ़ीस है, पाँच सौ रुपये। ऐसे ही आप जो है आइडेंटिटी सर्टिफिकेट की फ़ीस चेक कर सकते हैं। इसमें आपको टाइप ऑफ सर्विस सेलेक्ट करना है फ्रेश, और उसके बाद आप कैलकुलेट कर सकते हैं फ़ीस। ऐसे ही दोस्तों आप सिलेक्ट कर सकते हैं surrender certificate की फ़ीस भी, कितनी surrender certificate की फ़ीस होगी। और ऐसे ही लास्ट में आप देख सकते हैं अपना background verification की फ़ीस। ये देखिए दोस्तों।
आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और इसे शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत। <laughs>